हेलो, इस वीडियो में हम डिफाइंड नेम्स ग्रुप के अंदर names manager, define name, use in formula and create from selection के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम डिफाइन नेम्स कमांड के बारे में जानेंगे। तो ये कहाँ पे होता है, यहाँ पे फार्मूला टैब पे जाएंगे और जाने के बाद यहाँ पे ये डिफाइंड नेम्स ब्लॉक यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे दिया गया है define name, use in formula, create from selection और यहाँ पे name manager दिया गया है। तो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा है जिसमें यहाँ पे लिखा हुआ है रो नंबर, नेम, ये सब्जेक्ट है इंग्लिश, मैथ, साइंस, यहाँ पे नीचे मार्क्स दिए गए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे Define Name इसके बारे में जानेंगे। तो डिफाइन नेम्स में हम कोई भी फार्मूला अप्लाई करना चाहते हैं तो हम फार्मूले के साथ नेम को डिफाइन करेंगे और उसका रिज़ल्ट हमारे पास आ जाएगा। जैसे कि ये देखो, यहाँ पे हम देखना चाहते हैं कि ये जो साइंस है, सब्जेक्ट है, इसमें सबसे ज़्यादा नंबर किसके हैं। तो हम क्या करेंगे, फार्मूले के साथ नेम को डिफाइन करेंगे। ये देखो, यहाँ पे हम फार्मूला मैक्स का फार्मूला यहाँ पे यूज़ करेंगे और उसके साथ यहाँ पे ये जो नेम है साइंस, ये हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे और इसका यहाँ पे रिज़ल्ट आ जाएगा। इसको यहाँ पे करके देखते हैं। ये देखो, ये जो कॉलम है इसको सेलेक्ट करेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे Define Name, इसके मोर बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे Define Name ये जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे न्यू नेम डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है नेम। तो नेम में हमने यहाँ पे ये फील्ड सेलेक्ट की थी, ये देखो साइंस, ऑटोमेटिक यहाँ पे साइंस आ जाएगा। तो इसके बाद यहाँ पे दिया गया स्कोप। स्कोप में यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट वर्कबुक आ जाता है। यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे तो जितनी हमारी वर्कबुक में शीटें होंगी ये सभी आ जाएंगी। ये देखो शीट नंबर वन, टू, थ्री, फोर, तो हमारी वर्कबुक में ये फोर शीटें हैं तो सभी यहाँ पे आ गई। अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी शीट नंबर वन पे केवल ये जो मैक्सिमम फार्मूला है, मिनिमम, एवरेज, सम, ये केवल शीट नंबर वन पे अप्लाई हो। जब हम शीट नंबर वन को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे तो ये जो जितने भी फार्मूला है मैक्सिमम, मिनिमम, एवरेज, सम का, ये केवल शीट नंबर वन में अप्लाई होगा। अगर हम ये शीट नंबर टू पे अप्लाई करना चाहें तो ये फार्मूले अप्लाई नहीं होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम शीट नंबर वन को लेंगे कि ये शीट नंबर वन पे फार्मूले अप्लाई हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। इसके बाद सेकंड पे अप्लाई करके देखेंगे तो यहाँ पे शीट नंबर वन यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये शीट नंबर वन यहाँ पे आ जाएगा स्कोप में। इसके बाद अगर यहाँ पे कोई कमेंट देना चाहते हैं तो हम यहाँ पे कमेंट दे सकते हैं, अगर नहीं देना है तो उसको छोड़ सकते हैं।
इसके बाद ये नीचे यहाँ पे रेंज आ जाएगी, जो रेंज हमने सेलेक्ट की हुई है, ये देखो यहाँ से लेके और यहाँ तक रेंज हमने सेलेक्ट की हुई है, तो ये रेंज यहाँ पे आ गई है। आने के बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो इसी रेंज में ये जो फार्मूले है अप्लाई होंगे। ये देखो ओके पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक करने के बाद हमने यहाँ पे एक ही फील्ड सेलेक्ट की थी, ये देखो ई कॉलम यहाँ से लेके यहाँ तक। तो ये हम देखना चाहते हैं कि साइंस जो सब्जेक्ट है इसमें मैक्सिमम मार्क्स किसके हैं, तो यहाँ पे हम फार्मूला यूज़ करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद मैक्स, ये मैक्स नीचे आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद हम यहाँ पे डिफाइंड नेम्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे ये देखो ये जो सेकंड ऑप्शन है use in formula, ये यहाँ पे ओपन हो जाएगा और इसके यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। ये मोर बटन पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद जो कॉलम हमने सेलेक्ट किया था वो यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो साइंस ये यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। साइंस नेम पे क्लिक करने के बाद ये साइंस यहाँ पे आ जाएगा। तो ये देखो ये फार्मूला लगा हुआ है और ये जो है डिफाइन किया हुआ है नेम को हमने, साइंस यहाँ पे आ गया। आने के बाद हम क्या करेंगे, ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे 84 आ गया। तो 84 ये जो है, ये जो साइंस सब्जेक्ट है इसमें जो मैक्सिमम मार्क्स है ये 84 है। ये देखो 84 यहाँ पे आ गया। इसके बाद ये जो साइंस सब्जेक्ट है इसमें हम ये चेक करना चाहते हैं कि मिनिमम मार्क्स किसके हैं, तो हम यहाँ पे फार्मूले के साथ नेम को डिफाइन करेंगे। तो यहाँ पे इसको करके देखते हैं। यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद मिनिमम ये लिखा, यहाँ पे मिनिमम आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, मिनिमम पे डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिफाइंड नेम्स ब्लॉक में जाएंगे और use in formula यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे साइंस पे क्लिक करेंगे। तो ये साइंस यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद हम क्या करेंगे, ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। तो ये देखो 49 यहाँ पे ये जो साइंस सब्जेक्ट है इसमें सबसे कम नंबर जो है यहाँ पे 49 है, तो यहाँ पे 49 आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हम एवरेज निकालेंगे। ये जो साइंस सब्जेक्ट है, ये जो मार्क्स है यहाँ पे, इनकी एवरेज कितनी है, तो यहाँ पे हम एवरेज निकालेंगे। तो यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे एवरेज, ये एवरेज यहाँ पे आ जाएगा नीचे। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे डिफाइंड नेम्स ग्रुप में जाएंगे, इसके बाद use in formula पे जाएंगे और साइंस पे क्लिक करेंगे। ये देखो साइंस पे क्लिक किया, ये साइंस यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद फिर ब्रैकेट को बंद करेंगे, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये जो एवरेज है यहाँ पे निकल के आ जाएगी। इसके बाद ये जो साइंस सब्जेक्ट है इसके जो यहाँ पे नीचे मार्क्स दिए गए हैं, इनका अगर हम सम निकालना चाहते हैं तो हम फार्मूले के साथ नेम को डिफाइन करेंगे तो उसका यहाँ पे सम आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद सम, ये सम लिखा, सम नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद डिफाइंड नेम्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे use in formula पे जाएंगे, इसके बाद साइंस पे क्लिक करेंगे। ये देखो साइंस यहाँ पे आ गया।
आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो साइंस सब्जेक्ट जो है, ये जो मार्क्स नीचे दिए गए हैं, इनका जो सम है यहाँ पे 350 ये यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम फार्मूले के साथ नेम को डिफाइन करके यहाँ पे इसकी आउटपुट देख सकते हैं। तो ये जो फार्मूले हैं शीट नंबर वन में अप्लाई हो गए, क्योंकि हमने यहाँ पे डिफाइन नेम्स में शीट वन को सिलेक्ट किया था। अगर इन्हीं फार्मूला को हम शीट नंबर टू पे अप्लाई करना चाहते हैं तो ये फार्मूले अप्लाई नहीं होंगे। ये देखो शीट नंबर टू यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद मैक्स ये लिखा, यहाँ पे मैक्स आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। मैक्स पे डबल क्लिक करने के बाद जब हम यहाँ पे डिफाइंड्स नेम्स ग्रुप में जाएंगे तो यहाँ पे जितनी भी ये कमांडें पड़ी हुई हैं, जैसे ये देखो डिफाइंड्स नेम्स ये भी बंद पड़ा हुआ है, use in formula ये भी बंद पड़ा हुआ है, Create From Selection ये भी और Name Manager ये भी बंद पड़ा हुआ है। तो इसको हम यहाँ पे दोबारा से सभी शीट्स में ये फार्मूला अप्लाई करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इसको मिटाएंगे। ये देखो मिटाया, मिटाने के बाद हम शीट नंबर वन पे जाएंगे। ये देखो शीट नंबर वन पे क्लिक किया। शीट नंबर वन पे क्लिक करने के बाद ये जो हमने मैक्सिमम, मिनिमम, एवरेज, सम ये जो फार्मूले लगाए हुए हैं, अगर इनको सभी शीट्स में अप्लाई करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, पहले इनको डिलीट करेंगे। तो डिलीट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे Name Manager पे जाएंगे। Name Manager पे क्लिक करने के बाद Name Manager डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हमारे पास तीन यहाँ पे टैब आ जाएंगे, एक न्यू का है, एक एडिट का है, एक डिलीट का है। तो एडिट और डिलीट टैब यहाँ पे बंद पड़े हुए हैं। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे साइंस पे, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये ओपन हो जाएंगे एडिट और डिलीट टैब। तो यहाँ पे हम इसको पहले डिलीट करेंगे। तो ये साइंस इसको हमने यहाँ से डिलीट किया है। फिर हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ से ये जो फील्ड है ये यहाँ से ये डिलीट हो जाएगी। इसके बाद यहाँ से इसको बंद किया। इसके बाद ये देखो यहाँ पे ये एरर आ जाएगी क्योंकि जो फील्ड हमने सेलेक्ट की थी वो यहाँ से डिलीट कर दी है, तो उसी वजह से ये यहाँ पे एरर आ गई है। अब क्या करेंगे, हम इसको दोबारा अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे, ये सेलेक्ट की। सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे हम डिफाइंड्स नेम्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे डिफाइन नेम्स के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे डिफाइन नेम्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। डिफाइन नेम्स पे क्लिक करने के बाद ये न्यू नेम्स डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे ये जो नेम है साइंस यहाँ पे आ गया है। इसके बाद स्कोप में यहाँ पे ये देखो वर्कबुक। तो वर्कबुक जब हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं तो शीट नंबर वन, टू, थ्री, फोर ये सभी में ये फार्मूले अप्लाई होते हैं।
तो यहाँ पे हम ये देखो, यहाँ पे क्या करेंगे ना, शीट नंबर फोर पे क्लिक करेंगे। अगर फोर पे क्लिक किया तो फार्मूले फोर के लिए अप्लाई होंगे, अगर थ्री पे क्लिक किया तो ये फार्मूले केवल थ्री के लिए अप्लाई होंगे। तो हम सारी वर्कबुक लेना चाहते हैं कि हम शीट नंबर वन, टू, थ्री, फोर इन सभी में फार्मूले अप्लाई हो, तो वर्कबुक पे क्लिक किया। इसके बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे हम ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये फार्मूले अप्लाई हो गए। अप्लाई होने के बाद यही फार्मूले हम शीट नंबर सेकंड पे लगाना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे शीट नंबर सेकंड पे क्लिक करेंगे। सेकंड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैक्सिमम फार्मूला यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं इस फील्ड के लिए, तो यहाँ पे हम लिखेंगे इक्वल टू और इसके बाद मैक्स, यहाँ पे डबल क्लिक किया मैक्स के ऊपर। डबल क्लिक करने के बाद डिफाइंड्स नेम्स ग्रुप में use in formula इसके मोर बटन पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे ये देखो ये साइंस आ गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो मैक्सिमम जो मार्क्स हैं यहाँ पे आ जाएंगे। अब ये सेकंड शीट के मिनिमम मार्क्स यहाँ पे चेक करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे इक्वल टू लिखेंगे, इसके बाद मिनिमम, इसके बाद ये नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे use in formula पे जाएंगे, साइंस पे जाएंगे, ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे मिनिमम मार्क्स यहाँ पे आ जाएंगे, ये देखो 49। इसके बाद एवरेज इनकी देखनी है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इक्वल टू ये लिखेंगे, इसके बाद एवरेज, ये एवरेज नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे use in formula पे जाएंगे, साइंस पे क्लिक करेंगे, ये साइंस यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस किया तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ जाएगा 70, तो ये एवरेज यहाँ पे इनकी निकल के आ जाएगी। इसके बाद सम देखना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सम फार्मूला यूज़ करेंगे, इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद सम, ये सम यहाँ पे नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे use in formula पे जाएंगे, फिर साइंस पे जाएंगे, ये साइंस Define Name यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो ये सम यहाँ पे आ जाएगा। इसी तरह हम ये शीट नंबर थर्ड इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। ये देखो इसमें अगर देखना चाहते हैं तो यहाँ पे मैक्स फार्मूला लगा के देखते हैं, ये इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद मैक्स ये लिखा, ये आ जाएगा नीचे, यहाँ पे डबल क्लिक किया। इसके बाद use in formula यहाँ पे जाएंगे, साइंस पे जाएंगे, ये साइंस यहाँ पे नेम आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद किया, एंटर प्रेस किया, ये देखो 84 यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स आ गए। तो इसी तरह ये शीट नंबर फोर इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद फिर हम यहाँ पे शीट नंबर वन पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद डिफाइंस नेम्स ग्रुप में जो अगली कमांड है वो है Create From Selection. तो Create From Selection में हम अपनी चॉइस के हिसाब से टेबल की रेंज को सिलेक्ट कर सकते हैं और फिर करंट फार्मूला में किसी भी नेम को सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद उसका रिजल्ट वहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद ये देखो Create From Selection में क्या होता है, ये तीन सब्जेक्ट हमारे पास हैं, इंग्लिश, मैथ, साइंस।
तो इसमें अगर हम चाहते हैं कि हम केवल इंग्लिश के मैक्सिमम मार्क्स देखें या हम मैथ्स के मैक्सिमम मार्क्स देखें या साइंस के मैक्सिमम मार्क्स देखें, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे Create From Selection इन तीनों को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। ये देखो, ये तीनों सब्जेक्ट हमने यहाँ पे सेलेक्ट किए और इसके मार्क्स यहाँ पे ये भी सेलेक्ट किए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे Create From Selection यहाँ पे क्लिक करेंगे। Create From Selection पे क्लिक करने के बाद create names from selection ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसमें ये जो create names value in the, कहाँ से हमने ये वैल्यू को लेना है, टॉप रो से लेना है। ये देखो टॉप रो है, ये इंग्लिश मैथ साइंस यहाँ से लेना चाहते हैं, तो बाय डिफ़ॉल्ट यही सेलेक्ट होती है, तो हम भी ये टॉप रो इसको लेंगे। ये देखो इंग्लिश मैथ साइंस कि हम जिसके ऊपर क्लिक करें उसी के मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे निकल के आए। तो यहाँ पे हम टॉप रो इसको यहाँ पे चेक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। यस पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे हम इनको डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया। अगर हम यहाँ पे इंग्लिश के मैक्सिमम मार्क्स ये देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे मैक्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैक्स फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू और इसके बाद मैक्स, ये मैक्स नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिफाइंस नेम्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे Use In Formula इसके मोर बटन पे क्लिक करेंगे। तो मोर बटन पे क्लिक करने के बाद ये देखो हमने तीन सब्जेक्ट सेलेक्ट किए थे, तो यहाँ पे तीन सब्जेक्ट की लिस्ट आ गई। ये देखो इंग्लिश मैथ साइंस। अब ये जो मैक्सिमम मार्क्स हैं किसके देखना चाहते हैं हम, इंग्लिश के, तो यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक करेंगे। ये देखो इंग्लिश पे क्लिक किया, ये इंग्लिश नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, तो ये देखो इंग्लिश सब्जेक्ट में जो मैक्सिमम मार्क्स है ये 90 है। ये देखो 90, ये 90 यहाँ पे आ जाएगा। मैथ के हम मैक्सिमम मार्क्स देखना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद इसको यहाँ से इंग्लिश को यहाँ से मिटाएंगे, इंग्लिश को यहाँ से मिटाया। इसके बाद फिर यहाँ पे Use In Formula पे जाएंगे और इसके मोर बटन पे, इसके बाद यहाँ पे मैथ्स इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे मैथ्स आ जाएगा। इसके बाद फिर ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, तो ये देखो मैथ्स में मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे 95 है, तो ये 95 यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे मैथ्स के मिनिमम मार्क्स यहाँ पे देखना चाहते हैं तो ये मिनिमम यहाँ पे फार्मूला यूज़ करेंगे इक्वल टू, इसके बाद मिनिमम ये नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे डिफाइंड्स नेम्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे Use In Formula यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे यहाँ पे मैथ पे क्लिक करेंगे, ये मैथ्स यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, तो ये देखो यहाँ पे मैथ्स के ये जो मिनिमम मार्क्स है यहाँ पे 48 है, तो ये देखो 48 यहाँ पे लिखा हुआ है, मिनिमम मार्क्स हैं ये, तो 48 यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से Create From Selection कमांड के ज़रिए हम ये तीन सब्जेक्ट में से किसी के भी maximum marks, minimum marks, average या सम निकाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम इसको डिलीट करते हैं, ये ये डिलीट किया। इसके बाद अगला जो यहाँ पे दिया गया है वो है Name Manager. तो इसका काम कब होता है, जैसे यहाँ पे ये इंग्लिश सब्जेक्ट है और इसके यहाँ पे नीचे यहाँ पे मार्क्स दिए गए हैं और यहाँ पे और भी मार्क्स ऐड किए हुए हैं, जैसे 98 है, इसके नीचे 40 है और यहाँ पे इसके रो नंबर है 6, इसके बाद 7, ये रो नंबर है और यहाँ पे नेम दिए गए हैं, ये नेम लिखे। अब हम ये चाहते हैं कि ये जो इंग्लिश सब्जेक्ट है, ये जो हमने यहाँ पे नंबर ऐड किए, इसमें से हमें मैक्सिमम मार्क्स और मिनिमम मार्क्स यहाँ पे निकाल के दे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे Name Manager पे जाएंगे। Name Manager पे जाने के बाद यहाँ पे इंग्लिश, यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडिट टैब पे जाएंगे। एडिट टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडिट नेम डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे नेम पे दिया गया इंग्लिश, तो इसी के मार्क्स हम यहाँ पे अपडेट करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे रेंज दी गई है, ये देखो रेंज जो है यहाँ पे सिक्स तक है। तो पहले रेंज यहाँ पे सिक्स तक थी, दो और ऐड किया हमने तो यहाँ पे एट हो गया। तो यहाँ पे हम एट भरेंगे, ये देखो एट किया यहाँ पे। एट करने के बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो एट यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे इसको क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद ये देखो यहाँ पे सेवन एट ये दोनों ऐड हो गए। पहले ये रेंज जो थी यहाँ पे सिक्स तक थी। अब हम ये चेक करना चाहते हैं कि इंग्लिश सब्जेक्ट में मैक्सिमम मार्क्स किसके हैं और मिनिमम मार्क्स किसके हैं। इस लिस्ट में हमें ढूंढ के लाए तो हम यहाँ पे फार्मूला यूज़ करेंगे, इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे मैक्स यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे Use In Formula यहाँ पे जाएंगे। जाने के बाद किसके मैक्सिमम मार्क्स देखना चाहते हैं, यहाँ पे ये देखो तीन ऑप्शन आ जाएंगे, इंग्लिश, मैथ, साइंस। तो हम इंग्लिश के देखना चाहते हैं, यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक किया, इंग्लिश सब्जेक्ट यहाँ पे आ जाएगा। ब्रैकेट को बंद करेंगे, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो 98 ये मैक्सिमम मार्क्स है इंग्लिश सब्जेक्ट में, ये यहाँ पे आ गए। तो अब हम ये चेक करना चाहते हैं कि ये जो मिनिमम मार्क्स यहाँ पे लास्ट में दिए गए हैं ये यहाँ पे ऐड हुए हैं कि नहीं हुए हैं। इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद मिनिमम यहाँ पे नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया, इसके बाद Use In Formula यहाँ पे जाएंगे और इंग्लिश ये सब्जेक्ट इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये इंग्लिश नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो ये मिनिमम मार्क्स इंग्लिश सब्जेक्ट में 40 है, तो ये 40 भी यहाँ पे ऐड हो गया है, तो ये 40 यहाँ पे आ जाएगा।
तो इस तरह से name manager के ज़रिए हम कुछ भी अगर अपडेट करना चाहते हैं या कुछ डिलीट करना चाहते हैं तो वो काम हम यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद हम ये चाहते हैं कि हम ये साइंस की फील्ड को यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, name manager यहाँ पे जाएंगे। इसमें अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो मैथ्स है और ये जो साइंस है ये सब्जेक्ट यहाँ से डिलीट करने हैं, तो हम क्या करेंगे, जैसे ये मैथ्स है यहाँ पे मैथ्स पे क्लिक करेंगे, डिलीट पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे, ये देखो यहाँ से ये डिलीट हो जाएगा। इसके बाद साइंस है, इसको भी डिलीट करना चाहते हैं, यहाँ पे साइंस पे क्लिक करेंगे, डिलीट टैब पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे साइंस के मैक्सिमम मार्क्स देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे साइंस के मैक्सिमम मार्क्स नहीं देख सकते क्योंकि हमने यहाँ पे लिस्ट से इसको हटा दिया है। तो हम केवल यहाँ पे इंग्लिश के ही maximum marks, minimum marks, average या सम देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको क्लोज़ करते हैं, ये क्लोज़ किया तो नेम्स मैनेजर के ज़रिए हम यहाँ पे कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं या डिलीट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने डिफाइंड नेम्स ग्रुप के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।